दोस्तों हेलो, सलाम, नमस्ते। मैं हूं यहाँ का होस्ट और आपका दोस्त राजीव पांडे। स्वागत करता हूं आपके फेवरेट चैनल EduMantra में। इस सेशन में हम जो पढ़ने वाले हैं वो है चैप्टर polynomials. सो polynomials के दो एक्सरसाइज एटलीस्ट ये, ये सेशन में करेंगे। बहुत इजी है चैप्टर, हमने नाइन्थ में भी पढ़ा हुआ है कुछ इसका भाग, और ये टेंथ में उसका कंटिन्यूएशन पढ़ेंगे। सो टेंथ में जो पढ़ेंगे वो है टाइप्स ऑफ polynomials, फिर उसको सॉल्व कैसे किया जाए, उसका जीरोस कैसे निकाला जाए वो निकालेंगे, उसके रिलेशंस पढ़ेंगे। सो स्टार्ट करते हैं हम आज का सेशन। तो पूरी जानकारी के लिए बने रहें हमारे वीडियो के साथ एंडिंग तक। सो, आज के सेशन में हम स्टार्ट करते हैं polynomials. What is polynomials? Polynomials क्या होता है? सो polynomials एक एक्सप्रेशन होता है in which power of the variables are always whole number. So जितने भी पावर होंगे वो होल नंबर्स के फॉर्म में होंगे वेरिएबल के। अब ये सोचना है कि जब भी वेरिएबल x के फॉर्म में लिखेंगे सो उसको p of x के फॉर्म में डिनोट करेंगे। जब भी y के फॉर्म में लिखेंगे तो p of y, f of x भी लिख सकते हैं, f of y भी लिख सकते हैं। polynomial समझने के बाद में हमको समझना है वो degree of the polynomial. So जितनी भी हाईएस्ट पावर होगी वेरिएबल की वो होती है degree. So degree of the polynomial, the highest power of p of x is, हम लोग इधर फिलहाल p of x को हम लोग polynomial पकड़ रहे हैं। So in the form of x, variable is x, so p of x is your polynomial. अगर वो polynomial की जो हाईएस्ट पावर होगी वो क्या होती है, हमारी डिग्री होती है। अग, अगर मैंने लिख दिया p of x is equals to three x square plus two x plus two, so x की पावर इधर वन है, इधर टू है, so highest power is two, means degree will be two. Simple था। तो अलग अलग टाइप के polynomial based on degree. So पहला जो टाइप ऑफ polynomial है वो है लीनियर। सो लीनियर के लिए देखते हैं तो degree of the polynomial is one, तो वो क्या होगा, लीनियर होगा। सो देखते हैं, लिखते हैं एग्जाम्पल में p of x is equals to two x plus three. So degree कितनी है इसमें, degree is one, that's why this is degree is one, so linear है। अब इसको कैसे फॉर्म में जनरलाइज लिख सकते हैं, that is a x plus b, where a is not equals to zero. So this is generalized form of linear linear polynomial. अब जो नेक्स्ट है डिग्री टू है, उसको हम लोग बोलते हैं क्वाड्रेटिक। सो क्वाड्रेटिक में degree will be two. So polynomial किसके फॉर्म में होगा, p of x will be equals to जैसे four x square plus two x plus three. अब degree is two, here degree is two means degree is two, so that's why it is quadratic. अब क्वाड्रेटिक कैसे फॉर्म में होगा, जनरलाइज फॉर्म में था, that is a x square plus b x plus c, where a should not be equals to zero. अगर ए जीरो हो गया मतलब स्क्वायर बचेगा ही नहीं, सो, आप ध्यान में रखेंगे। वैसे ही थर्ड वाला जो है वो है डिग्री थ्री रहेगा तो उसको बोलते हैं क्यूबिक, डिग्री थ्री है तो। So p of x example ले लेते हैं। So this equals to three x cube plus two x square plus two x plus three, अगर ऐसा लिख दिया हमने, so degree is three, so degree is three, so this is cubic, this is cubic. अब ये कितना क्या लिख सकते हैं जनरलाइज फॉर्म में, that is a x cube plus b x square plus c x plus d, where a should not be equals to zero. Simple था और ये समझने की बात है। ये होने के बाद में नेक्स्ट वाला देखते हैं, इसमें हम लोग क्या और पढ़ना है। इसमें हमको पढ़ना है geometrical meaning of zero of the polynomial. So zero of the polynomial होता क्या पहले वो देखना है। सो, ऐसे वैल्यू ऑफ एक्स जब हम वो पी ऑफ एक्स में डालेंगे तो पी ऑफ एक्स की वैल्यू जीरो देगी, तो वो एक्स की वैल्यू हम बोलेंगे zero of that polynomial. So value of x such that p of x will be zero is a zero of that polynomial. ऐसी एक्स की वैल्यू जब हम वो पी ऑफ एक्स में डालेंगे, polynomial में डालेंगे, तो पी ऑफ एक्स की वैल्यू जीरो आ जाएगी। सो, ऐसी वैल्यू ऑफ एक्स को हम लोग क्या बोलेंगे, जो ये जीरो ऑफ द polynomial, जो हमने लास्ट ईयर भी पढ़ा था। अब ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन इसका मतलब क्या है कि जब भी, भी हम इसका ग्राफ बनाएंगे, ये लाइन का, ये सब आ, ये सब polynomial का जब भी हम ग्राफ बनाएंगे, सो वो एक्स एक्सिस पे अगर पी ऑफ एक्स के फॉर्म में अगर polynomial है आपका, तो एक्स एक्सिस पे कितनी जगह पे कट कर रहा है वो हमको देगा जीरो ऑफ that polynomial. मतलब ऐसा मैंने ग्राफ बनाया, so this is graph of p of x. So एक और दो, दो जगह पे कट, कट किया, मतलब कितना जीरोस है उसको, दो जीरोस है। सिंपल है, ऐसे ही हम समझ सकते हैं। अब इतना ध्यान में रखना है, जितना डिग्री होगा उतना ही जीरोस होंगे। डिग्री वन होगा तो वन जीरो, डिग्री टू होगा तो दो जीरोस, डिग्री थ्री होगा तो तीन जीरोस, मतलब वो एक्स की वैल्यूज देंगे उस वक्त, such that p of x will be zero. मतलब y की वैल्यू उस वक्त जीरो होगी। तो y की वैल्यू जीरो कब होगी, जब वो ग्राफ जाके x axis को कट करेगा। सो y की वैल्यूज मतलब p of x की वैल्यू जीरो होगी उस वक्त। So this is geometrical representation, geometrical meaning of zero. अब आगे बढ़ते हैं, अगला जो एक्सरसाइज हमारे पास है वो ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन पे ही बेस्ड है। अब ये p of x के फॉर्म में लिखा तो हम x axis को किधर कट कर रहे हैं वो देख रहे हैं। अगर p of y के फॉर्म में लिखते हैं तो वो y axis को किधर कट कर रहा था वो देखते हैं। ओके, सो नेक्स्ट हम लोग एक्सरसाइज पे जाते हैं। हमारे पास एक्सरसाइज है, ये graphical representation of the polynomial दिया हुआ है। You have to find out number of zeros, और वो भी polynomial p of x के फॉर्म में है। मतलब हमको ये p of x के फॉर्म में है तो सिर्फ देखना है p of x को कहाँ कट कर रहा है, तो जितनी जगह पे कट करेगा उतना ही नंबर ऑफ जीरोस होंगे उसको। So let us see, let us start. अब देखिए इसमें फर्स्ट वाले में this is p of x, ये जो ग्राफ है वो p of x की ग्राफ है। वो p of x x axis को कट कर रहा है क्या? नहीं कट कर रहा है। So number of zeros will be for the first one Number of zeros will be equals to zeros, zero. Second वाले में this is p of x, ये जो लाइन है। अब देखिए ये लाइन जो है, ये जो ग्राफ है वो एक्स एक्सिस के कितने जगह पे कट कर रहा है, एक जगह पे। So number of zeros will be will be one. अब देखिए ये जो ग्राफ है this is p of x, ये पी ऑफ एक्स कितनी जगह पे कट कर रहा है, एक, दो और तीन। इसका मतलब थर्ड पॉइंट में number of zeros will be equal to three. Fourth वाले में this is p of x, p of x यहां और यहां कट कर रहा है, सो मतलब दो जगहों पे कट कर रहा है। So number of zeros will be equal to two. Fifth वाले में एक, दो, तीन, चार जगहों पे कट कर रहा है, सो फिफ्थ पॉइंट में लिखेंगे number of zeros will be equal to four. And वैसे ही सिक्स्थ वाले में लिखेंगे वन, टू एंड थ्री, मतलब तीन जगहों पे ही वो कट कर रहा है, दो जगह पे टच कर रहा है, एक जगह पे कट कर रहा है, मतलब total number of x will be three. So number of zeros will be equal to three. Simple था ये फर्स्ट एक्सरसाइज हमारा, ये ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन पे ही बेस्ड था, तो ज्यादा कुछ इसमें था नहीं। नेक्स्ट एक्सरसाइज पे जाएंगे, उसके पहले कुछ हम लोग उसका बेसिक पढ़ लेंगे, क्योंकि उसका जरूरत पड़ने वाली नेक्स्ट एक्सरसाइज में। So let us see quadratic के लिए। अभी जो हमारा नेक्स्ट पार्ट है वो उसमें हम पढ़ने वाले हैं क्वाड्रेटिक polynomials के बारे में। सो क्वाड्रेटिक polynomials क्या होता है, उसके जीरोस क्या हैं और उसके रिलेशन क्या है with the coefficient of the polynomial, we have to find out. So वो देखते हैं हम। तो पहला जब क्वाड्रेटिक polynomial बोलेंगे तो वो किसके फॉर्म में होना चाहिए, वो होना चाहिए a x square plus b x plus c equals to zero के फॉर्म में। So quadratic polynomial is always in the form of a x square plus b x plus c. So अब जो हम पढ़ने वाले हैं वो है रिलेशनशिप। ओके, ये सेगमेंट में जो हम पढ़ने वाले हैं वो है क्वाड्रेटिक polynomial के बारे में। क्वाड्रेटिक polynomial में relation of the zeros of the quadratic polynomial हमको पता है, as it is quadratic polynomial there will be two zeros, और जीरोस कैसे निकालते हैं वो देखेंगे, और relation of the zeros of the polynomial with the coefficient of the polynomial वो हम इसमें देखेंगे। फिर हम लोग देखते हैं क्वाड्रेटिक polynomial जो होता है वो always in the form of a x square plus b x plus c equal to zero, where a can not be zero, a कभी जीरो नहीं हो सकता। So quadratic polynomial is always in the form of a x square plus b x plus c, where a is not equal to zero. So a is a coefficient of x square, b is coefficient of x and c is what constant term of this quadratic polynomial. So लिख लेते हैं वो। So quadratic polynomial Is always in the form of ax square plus bx plus c, where a is not equal to 0. और as it is quadratic polynomial, क्या है ये? क्वाड्रेटिक polynomial है, इसके दो जीरोस होंगे और दो zeros are alpha and beta. So generalize, in general हमने ले लिया, नाम दे दिया उसको कि alpha and beta are the zeros of this two polynomial, तो x के वैल्यूज। सो जो दो वैल्यूज हैं x के, जो दो जीरोस हैं x के, वो अल्फा और बीटा है। सो, अब रिलेशन है इनका अल्फा बीटा के साथ, बीटा का with the coefficient of the polynomial. This a is a coefficient of x square, b is a coefficient of x and c is what constant term. So इनका रिलेशन अल्फा बीटा के साथ में क्या है वो देखेंगे। तो पहला रिलेशन हमारे पास सम ऑफ जीरोस का है कि sum of zeros means alpha plus beta and it is always equals to minus b by a. Alpha plus beta is sum of zeros, दोनों का एडिशन, सम का मतलब addition of this zeros means alpha plus beta, and this always equals to minus b by a. It means minus of coefficient of x upon coefficient of x square. So आप ये ध्यान में रखें। So sum of zeros is alpha plus beta and that is minus b by a. वैसे ही प्रोडक्ट ऑफ जीरोस एक और फॉर्मूला है इसमें, product of zero, so that is alpha into beta, alpha into beta is always c by a, so that is equals to constant term upon coefficient of x square. So लिख लेते हैं वो भी, alpha product of zeros that is alpha into beta and that is equals to c by a. Simple था। अब जो हमारे पास है वो है अगर अल्फा और बीटा दिया होगा, अल्फा प्लस बीटा दिया होगा और अल्फा इंटू बीटा दिया रहेगा, मतलब sum of zeros and product of zeros are given. इसका मतलब alpha plus beta and alpha into beta are given, इसका वैल्यूज दिए हुए होंगे। सो क्वाड्रेटिक polynomial कैसे बना है उसका? So quadratic polynomial if alpha plus beta and alpha into beta are given, then p of x is given by k into x, k into x square, के ब्रैकेट के बाहर आएगा, ब्रैकेट के अंदर x square minus of alpha plus beta into x plus alpha beta, means k into x square minus sum of zeros into x plus product of zeros, वो लिख लेते हैं हम लोग। So sum of zeros alpha plus beta and product of zeros alpha into beta are given, then quadratic polynomial is given by k into x square plus uh, minus sum of zeros means uh, minus of alpha plus beta into x plus sum of zeros, that is alpha into beta. Okay, so अब हम लोग जाते हैं, ये पढ़ने के बाद में हम लोग क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन सॉल्व करना है तो हमको नाइन्थ में हमने फैक्टराइजेशन पढ़ा था, वो भी हम यूज करेंगे। Factorization mean splitting middle term, वो हम हम लोग यूज करने वाले हैं उसमें, तो वो देखते हैं। अब ये क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए हमने नाइन्थ में प्रीवियस ईयर में splitting middle term solve, splitting middle term किया था, वो यूज करने वाले हैं।
इसमें दिया है क्वेश्चन में कि find the zeros of the quadratic polynomial and verify the relation between the zeros and the coefficient of the polynomial. So हमको अल्फा प्लस बीटा जो sum of zeros and product of zeros relation है वो भी वेरीफाई करनी है, लेकिन उसके पहले हमको अल्फा बीटा निकालना पड़ेगा। सो अल्फा बीटा निकालने के लिए as it is quadratic we will use factorization method. Factorization method हमने लास्ट ईयर पढ़ा था, स्प्लिटिंग मिडिल टर्म। तो फैक्टराइज करके पहले फैक्टर्स निकालते हैं। So this is p of x. P of x is equals to x square minus 2x minus 8. अब इनटू करने पे हमारे पास माइनस एट आना चाहिए, एडिशन करने पे minus two middle term. So there is two factor that is four two ज़ा एट, माइनस फोर प्लस टू करेंगे तो ऐड करने पे माइनस टू, इंटू करने पे माइनस एट। फिर जस्ट लिखेंगे it is equals to x square, दो फॉर्म में स्प्लिट करके लिखा that is minus four x plus two x और आगे माइनस एट। अब हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों में से कॉमन लेते हैं x। अब x common लिया तो x square में से एक x बाहर आया तो एक x अंदर, माइनस ऑफ x बाहर चला गया तो फोर। अब देखिए इन दोनों में से अगर x हमको, देखिए x माइनस फोर दूसरे ब्रैकेट में चाहिए, सो मतलब x अंदर आना चाहिए तो प्लस टू बाहर लेंगे, सो प्लस टू अंदर बचेगा x, ये प्लस ही है तो साइन सेम रहेगा, फोर टू फोर ज़ा एट। अब दोनों में कॉमन क्या है, x minus four, सो लिख देंगे x minus four और एक ब्रैकेट में लिखेंगे x plus two. बहुत सिंपल था। फैक्टर मिलने के बाद में अगर हमको जीरोस निकालनी है तो directly we will equate this p of x with zero. So for finding for finding zeros p of x will be equated with zero. हमको p of x को इक्वेट करना पड़ेगा जीरो के साथ में। So this is x minus four into x plus two will be equals to zero. Therefore x minus four equal to zero और x plus two equal to zero. Therefore x will be equal to four, minus four equal to cross कर रहा है and x equal to plus two equal to cross कर रहा है तो minus two. This is alpha and this is beta. Alpha beta मिल गया हमको। अल्फा बीटा मिलने के बाद में रिलेशन वेरिफिकेशन करना है। सो, लिखेंगे वेरिफिकेशन। अब इसमें a, a is coefficient of x square कितना है वन, तो लिख देंगे one. B is coefficient of x that is minus two and c is constant term that is minus eight. So a b c मिलने के बाद में फर्स्ट पॉइंट लिखते हैं alpha plus beta, sum of zeros relation verify करना है। We know the value of alpha that is four, so लिख दिया four, and we know the beta value of beta that is minus two. So four minus two will be equals to two. अब ये किससे इक्वल होना चाहिए, माइनस बी बाई ए से इक्वल होना चाहिए। Alpha plus beta is minus b by a, so इससे इक्वल है होता या नहीं है वो देख रिलेशन वेरीफाई करना। So minus of b is two minus two upon a, a is one, so minus minus plus two सो थर्ड पॉइंट में लिखेंगे from 1 and 2 alpha plus beta equals to minus b by a, sum of zeros are verified, sum of zeros are verified. जैसे हमने आ, ये किया वैसे हमको प्रोडक्ट ऑफ जीरोस भी वेरीफाई करनी है। सो लिख लेते हैं फोर्थ पॉइंट में alpha into beta, alpha into beta, alpha is 4 into beta, beta is minus two. So ये हो जाएगा 4 into minus two is minus eight. And ये किससे इक्वल होना चाहिए, सी बाई ए से इक्वल होना चाहिए, वो निकाल के देखते हैं। So c is what, c is minus eight upon a is one, so it is equals to minus eight, मतलब इक्वल आ गया। देखिए ये वाला और ये वाला। सो एज ये इक्वल आया, लिखेंगे सिक्स्थ पॉइंट में from fourth and fifth alpha into beta is equal to c by a, therefore product of zeros are verified. बहुत सिंपल था, ऐसे ही हमको आगे का भी क्वेश्चंस करना है। आगे का क्वेश्चन हमारे पास कैसा है, find the zeros of the following quadratic polynomial and verify the relation between the zeros and the coefficient. So वापस से वैसे ही है, लेकिन ये polynomial p of s के फॉर्म में है, तो p of s equal to four s square minus four s plus one. अब फोर वन ज़ा फोर, सो इंटू करने पे प्लस फोर, एडिशन करने पे middle term that is minus four. So दो फैक्टर्स है, टू टू ज़ा four, minus two minus two add करेंगे तो माइनस फोर, इंटू करेंगे तो प्लस फोर। सो लिख देंगे इसको स्प्लिट करके एज फोर एस स्क्वायर, इसको स्प्लिट किया दो फॉर्म में, that is minus two s minus two s plus one. इन दोनों में से कॉमन ले लेंगे टू एस, सो टू कॉमन आ गया तो टू टू ज़ा फोर, एक एस बाहर तो एक एस अंदर, माइनस टू एस बाहर आ गया तो वन। इन दोनों में से अगर हमको टू एस अंदर लेना है तो बाहर माइनस ऑफ वन लेना पड़ेगा, टू एस माइनस लिया तो साइन चेंज, प्लस था तो माइनस वन। अब एक बार कॉमन लेंगे हम लोग two s minus one, two s minus one, और एक बार क्या लिखेंगे एक ब्रैकेट में टू एस माइनस वन, दूसरा भी क्या बचा two s minus one. So for अब देखिए ये मिलने के बाद में हम लोग लिखेंगे इसमें कि for finding zeros, for finding zeros, for finding zeros, इसका मतलब s की वैल्यूज निकालनी पड़ेगी हमको। So we will equate this p of s with zero. इसका मतलब two s minus one into two s minus one equals to zero. So two s minus one equal to zero और two s minus one equal to zero. So two s will be equal to minus one equal to cross कर रहा है तो हो जाएगा plus one. So s will be equal to one by two, that is alpha. जैसे हमने ये निकाला वैसे दूसरा वाला भी two s will be equal to minus one equal to cross किया तो plus one, so s equal to again one by two, two को cross multiply, that is beta. So alpha beta दोनों सेम है। अब हम लोग कर, क्या करते हैं, रिलेशन को वेरीफाई। सो वेरिफिकेशन, Verification के लिए अगेन a निकालेंगे, a is coefficient of x, uh, that is, uh, s square, that is 4, b is coefficient of s and that is minus 4, c is constant term and that is 1. A B C मिलने के बाद में हम लोग फर्स्ट पॉइंट में लिखेंगे alpha plus beta, alpha is what half, beta is also half, half plus half is 1. जैसे हमने ये किया, अब हम लोग लिखेंगे this should be equals to minus b by a, ये किससे इक्वल होना चाहिए, माइनस बी बाई ए से इक्वल होना चाहिए। So minus of b, b is what minus four upon a is four, minus minus plus four by four one, equal आया। थर्ड पॉइंट में लिखेंगे from 1 and 2, alpha plus beta equal to minus b by a, therefore sum of zeros are verified. जैसे हमने सम ऑफ जीरोस वेरीफाइड किया, वैसे ही हम लोग प्रोडक्ट ऑफ जीरोस भी वेरीफाई करना है। सो, उसके लिए फोर्थ पॉइंट लिखते हैं alpha into beta and that is half into half is equals to 1 by 4, half into half is 1 by 4 and this should be equal to c by a. C by a से इक्वल मिलना चाहिए। C कितना है, c is 1 upon a is 4, equal मिल गया। सो लिखेंगे सिक्स्थ पॉइंट में from fourth and fifth alpha into beta equal to c by a, therefore product of zeros are verified. बहुत सिंपल है दोस्तों, बहुत सिंपल है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, हम लोग पूरा करेंगे इसका। Find the zeros of the quadratic polynomial and verify the relationship between the zeros and the coefficient. बहुत सिंपल है, फिर से सेम करेंगे। P of x लिख दिया, that is six x square minus three minus seven x. थोड़ा घुमा दिया इन्होंने। पहले इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे। स्टैंडर्ड फॉर्म में कैसे लिखेंगे, six x square minus seven x minus three. अब स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने के बाद में सिक्स थ्री सा एटीन इंटू करने पे माइनस एटीन, एडिशन करने पे माइनस सेवन। सो फैक्टर है नाइन टू सा minus nine plus two will fetch you what, minus seven, and minus nine plus two into करेंगे तो माइनस एटीन। सिंपल है। अब हम लोग स्प्लिट कर लिए, सिक्स एक्स स्क्वायर क्या लिखेंगे, minus nine x plus two x, आगे माइनस थ्री। अब इन दोनों में से कॉमन थ्री एक्स है, थ्री टू ज़ा सिक्स, एक एक्स अंदर बचेगा, एक एक्स बाहर लिखा तो माइनस थ्री थ्री ज़ा नाइन एक्स इसका बाहर चला गया है। इन दोनों में से plus one common, two x minus three. अब एक बार लिख देंगे टू एक्स माइनस थ्री, एक बार लिखेंगे थ्री एक्स प्लस वन। अब for finding zeros, for finding zeros क्या लिखेंगे, इक्वेट करेंगे p of x को 0 के साथ में, means two x minus three into three x plus one will be equal to zero, therefore two x minus three equal to zero और three x plus one equals to zero. So two x will be equal to three, so x will be equal to three by two, and here three x equal to plus one equal to cross करेगा तो minus one, so x equals to minus one by three, three को cross multiply. So this is alpha and this is what beta. Alpha beta मिल गया। अल्फा बीटा मिलने के बाद में again same verification, verification, verification के लिए पहले ए लिखेंगे, ए कितना है 6 है, बी कितना है माइनस सेवन है, a is coefficient of x square, b is coefficient of x and c is constant term, c is what minus three. ये होने के बाद में फर्स्ट पॉइंट में अल्फा प्लस बीटा निकालेंगे, alpha is three by two and beta is plus minus one by three. So cross multiplying three three are nine minus two one are two upon three two are six and that is seven by six. ये किससे इक्वल होना चाहिए, माइनस बी बाई ए से इक्वल होना चाहिए। Minus b, b is what minus seven upon a is six, so it's seven by six equal आ गया। थर्ड पॉइंट में लिखेंगे from one and two alpha plus beta is equals to minus b by a, sum of zeros are verified, sum of zeros are verified. जैसे ये किया वैसे ही प्रोडक्ट ऑफ जीरोस भी वेरीफाई करेंगे। उसके लिए थर्ड फोर्थ पॉइंट में, फोर्थ पॉइंट में अल्फा इंटू बीटा निकालेंगे। Alpha is what, alpha is three by two into beta is minus one by three, three three cancel, it's minus one by two. Fifth point में लिखेंगे ये किससे इक्वल होना चाहिए, सी बाई ए से, तो सी बाई ए का वैल्यू निकालेंगे, c is minus three, a is six, so it's again minus one by two. Six point में लिखेंगे from fourth and fifth alpha into beta equal to c by a, therefore product of zeros are verified. Simple. अब जैसे ये किया, नेक्स्ट वाला थोड़ा सा अलग है हमारे पास, इसमें ये सबसे इजी होता है, इसमें स्प्लिट करने का कोई जरूरत नहीं है। ये p of u के फॉर्म में दिया है, p of u is four u square plus eight u. इसमें जब भी कांस्टेंट नहीं होगा तो डायरेक्टली कॉमन लेंगे। डायरेक्टली कॉमन कैसे लेंगे, four u is common, so u plus two बचेगा। अब कॉमन लेने के बाद में डायरेक्टली इक्वेट करेंगे जीरो के साथ साथ में, for finding, finding zeros p of u will be equals to 0 means 4u into u plus 2 will be equals to 0, इसका मतलब 4u will be equals to 0 और u plus 2 will be equal to 0. So we u equal to 0 by 4 will be 0 and u will be equal to plus 2 उधर गया तो minus 2. So this is alpha and this is beta. Alpha beta मिलने के बाद में we will verify. So verification, वेरिफिकेशन के लिए पहले a लिखना है, a is coefficient of u square, u square का coefficient is 4, b is coefficient of u that is 8 and c is constant term, वो नहीं है तो 0। अब ये मिलने के बाद में sum of zeros alpha plus beta, alpha plus beta is 0 plus minus 2 and that is equals to minus 2। वो किससे इक्वल होना चाहिए? माइनस बी बाई ए से इक्वल होना चाहिए। Minus b, b is 8 upon a is 4, so it is minus 2। So third point में लिखेंगे from 1 and 2 alpha plus beta equal to minus b by a, so sum of zeros are verified, sum of zeros are verified. जैसे हमने सम ऑफ जीरोस वेरीफाई किया, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस भी वेरीफाई करेंगे। उसके लिए फोर्थ पॉइंट लिखेंगे, अल्फा इंटू बीटा निकालेंगे, alpha into beta is 0 into beta is minus 2, 0 into anything will be 0 and this should be equals to c by a, c is, uh, 0 upon a is 4, 0 upon anything is 0, equal आ गया तो लिखेंगे from fourth and fifth alpha into beta equal to c by a, therefore product of zeros are also verified. Simple. जैसे ये किया, नेक्स्ट वाला भी थोड़ा सा अलग है कि t square minus 15। So p of t दिया हुआ है that is t square minus 15। जब भी ऐसा दिया होगा तो एक तो डायरेक्ट करे, इक्वेट करे, इसमें मिडिल टर्म नहीं है तो डायरेक्टली इक्वेट कर सकता है, या फिर पहले इसको सॉल्व करें, टी स्क्वायर माइनस 15 को रूट 15 द होल स्क्वायर लिख दें। सो ये इसके फॉर्म में आ जाएगा a square minus b square. We have a formula for a square minus b square as a plus b into a minus b. इसका मतलब t plus root fifteen into t minus root fifteen. अब ये होने के बाद में for finding zeros, for finding zeros, zeros p of t will be equal to 0, equate करते हैं जीरो, जीरो के साथ में, मतलब t plus root fifteen into t minus root fifteen equals to 0। इसका मतलब t plus root fifteen equal to 0 और t minus root fifteen equal to 0। So t will be equal to plus root fifteen equal to cross कर रहा है तो minus root fifteen, that is alpha, and t will be equal to minus root fifteen equal to cross कर रहा है तो plus root fifteen, that is equals to beta. Alpha beta मिलने के बाद में अगेन वेरिफिकेशन, वेरिफिकेशन उसके लिए फर्स्ट पॉइंट में पहले ए बी सी लिख लें। A is coefficient of t square that is 1, t square का coefficient is 1, b is coefficient of t, b है ही नहीं, टी का कोएफिशिएंट है ही नहीं तो 0, and c is constant term that is 15। First point में अल्फा प्लस बीटा निकालेंगे, alpha plus beta is, alpha is minus root fifteen and beta is plus root fifteen, it is equals to 0। वो किससे इक्वल होना चाहिए? माइनस बी बाई ए से इक्वल होना चाहिए। Minus b, b is what 0, Minus of 0 upon 1, so that is equal to 0. So third point में equal हो गया तो लिखेंगे from 1 and 2, alpha plus beta equals to minus b by a, therefore sum of zeros are verified. जैसे ये हमने किया, नेक्स्ट वाला वेरिफिकेशन प्रोडक्ट ऑफ जीरोस के लिए, सो लिखेंगे alpha into beta, alpha into beta, that is alpha is minus root fifteen into beta is root 15, so it is going to be minus 15. Root 15 into root 15 is 15, minus है तो minus 15, and this should be equals to c by a, c is minus 15 upon a is 1, so it's minus 15 equal आ गया। लिखेंगे सिक्स्थ पॉइंट में from fourth and fifth, alpha into beta is equal to c by a, therefore product of zeros are verified. अब देखिए बहुत सिंपल था। लास्ट इसमें का और एक क्वेश्चन है जो स्प्लिटिंग मिडिल टर्म से करनी है, वो आप करोगे और कमेंट सेक्शन में उसका आंसर जरूर बताओगे। <clears throat> हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन ऐसा है, find the quadratic polynomial each with given numbers as sum and product of its zeros respectively. मतलब sum of zeros and product of zeros are given, you have to find out the quadratic polynomial. ये हमने किया है, बहुत सिंपल है। मीन्स फर्स्ट पॉइंट में क्या दिया हुआ है, alpha plus beta and that is equals to one by four, and second point में दिया हुआ है alpha into beta is equals to minus one. So quadratic polynomial हमको निकालनी है। सो वेरिएबल हमने एक्स ले ली तो पी ऑफ एक्स की वैल्यू हमको निकालनी है। सो, हमने पढ़ा था कि if sum of zeros and product of zeros are given, so quadratic polynomial is given by quadratic polynomial is given by p of x equals to k into x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta. So k into x square is what? X square is x square minus alpha plus beta is 1 by 4 into x plus alpha beta is minus 1. बस क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे k into 4x square minus 1x minus 4 the whole upon 4. अब ये 4 हम बाहर डाल देंगे तो k by 4 हो जाएगा। This is 4x square minus x minus 4. So quadratic polynomial is quadratic polynomial is uh, 4x square minus x minus 4. Simple था। जैसे ये किया आगे का भी हम ऐसे ही करने वाले हैं। देखते हैं आगे कौन सा क्वेश्चन है। अगेन सेम क्वेश्चन कि sum of zeros and product of zeros are given, you have to find out the quadratic polynomial. So alpha plus beta दिया हुआ है रूट टू, एंड सेकेंड पॉइंट में अल्फा इंटू बीटा दिया है one by three. So third point में लिखेंगे required quadratic polynomial is given by p of x is equals to k into formula लिख देते हैं x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta. अब हम लोग वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे k into x square minus sum of zero, sum of zeros is root two into x plus product of zeros that is one by three. अब बस थ्री को क्रॉस मल्टीप्लाई करें, so k into this is three x square minus three root two into x plus one upon three. अब ये थ्री को हम बाहर डाल देंगे तो k बाई थ्री हो जाएगा, this will be three x square minus three root two into x plus one. इसका मतलब required quadratic polynomial is this is three x square minus three root two into x plus one. Simple था। ऐसे ही अगला क्वेश्चन है हमारे पास, that is alpha plus beta equals to zero and alpha into beta equal to root five. So third point में again required quadratic polynomial is formula के हिसाब से p of x equals to k into x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta. So we will write down the values, that is x square minus alpha plus beta is 0 into x plus alpha beta is root 5. So it is equals to k into x square minus alpha alpha ये 0 into anything will be 0 plus root 5. So quadratic polynomial is x square plus root 5. बहुत सिंपल था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, alpha plus beta equals to one, alpha into beta equal to one. This is first and this is second point. Sum of zeros and product of zeros लिख दिया। अब हमारे पास required quadratic polynomial is p of x is equals to k into x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta, formula लिखा। अब हम वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देते हैं, x square minus sum of zero is one, one into x plus alpha beta is one. So directly मिल गया हमको। So quadratic polynomial is x square minus one x plus one. So ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, that is sum of zeros. First point में लिखेंगे alpha plus beta equals to minus one by four. Second point में लिखेंगे alpha into beta is equals to one by four. So third point में required quadratic polynomial is p of x equals to k into x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta. अब वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देते हैं, k into x square minus alpha plus beta is minus one by four into x plus alpha beta is one by four. So k into denominator यहाँ सेम है, यहाँ फोर लाने के लिए फोर से multiply divide, so four x square minus minus plus one x plus one upon four हो जाएगा, फोर बाहर डाल देते हैं, so it will become k by four into x four x square plus x plus one. So polynomial quadratic polynomial is four x square plus x plus one. Simple था। लास्ट का क्वेश्चन और एक है जो आप करोगे और उसका आंसर कमेंट सेक्शन में डालोगे। तो आज हम इस सेशन में पढ़ने वाले हैं आपका third exercise of polynomials. So उसके लिए कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट है जो हमको जानना चाहिए, तो आज हम वो लेके आए हैं, तो बने रहे आखिरी तक ये वीडियो के साथ में। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो हमको सीखना है वो है division algorithm. So division algorithm क्या है वो देखते हैं। जब भी हम p of x एक polynomial होगी, p of x को जब भी हम g of x से डिवाइड कर देंगे, सो क्वेश्चन बनेगा q of x and remainder जो है वो बनेगा r of x। सो आप इतना ध्यान में रखें तो कि रिमाइंडर जो है, remainder r of x can be zero और it can be degree of this r of x will be less than degree of g of x. <clears throat> So ये आपको डिवीजन एल्गोरिथम देगा, that is p of x equals to dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. ये डिवीजन एल्गोरिथम है। So that is p of x dividend है हमारा, g of x divisor है, q of x quotient है, r of x remainder है। इसका मतलब ये है p of x is equals to g of x into q of x plus r of x. So आप ये डिवीजन एल्गोरिथम ध्यान में रखें, तो वो लिख लेते हैं हम पहले। So this is our division algorithm, that is if p of x and g of x are two polynomials with g of x is not equals to 0, then we, uh, we can find polynomial q of x and r of x such that p of x equals to g of x into q of x plus r of x. तो आप ये ध्यान में रख सकते हैं। तो अब इसके बाद में हमको पढ़नी है, जैसे हमने क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक polynomial पढ़ी थी, वैसे क्यूबिक polynomial के बारे में पढ़ते हैं। So cubic polynomial is always in the form of ax cube plus bx square plus cx plus d, where a cannot be zero. अगर a zero होगा तो क्यूबिक होगा ही नहीं। A is a coefficient of x cube, b is coefficient of x square, c is coefficient of x and d is constant term. Uh, तो वो लिख ले हम लोग। <clears throat> So this is our cubic polynomial, that is p of x is equals to ax cube plus bx square plus cx plus d. ये क्यूबिक polynomial है हमारे पास। क्यूबिक polynomial है तो there will be three zeros, as degree three है तो there will be three zeros, and उसको हम लोग असाइन कर देते हैं अल्फा, बीटा एंड गामा। अब ये तीन ये जीरोस मिलने के बाद में we have a relation of this zeros with the coefficient of the polynomials. So first relation है sum of zeros. Sum of zeros means alpha plus beta plus gamma, and that is equals to minus b by a, that is minus of coefficient of x square upon coefficient of x cube. So ये पहला है first relation, that is sum of zeros, that is alpha plus beta plus gamma, and that is equals to minus b by a. Similarly दूसरा जो है sum of product of zeros taken two at a time, it means alpha beta, दो दो को साथ में लेके ऐड करना है। So alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, and that is equal to c by a.
means coefficient of x upon coefficient of x cube. Simple था। अब इसको भी हम लोग लिख लेते हैं। So sum of product of zeros taken two at a time is alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, and that is equal to c by a. And the last one is product of zeros. Product of zeros means alpha into beta into gamma, and that is equals to minus d by a, minus of constant term upon coefficient of x cube. Simple था, ये आपको याद रखनी है ताकि हम क्वेश्चंस सॉल्व कर पाए। अब हम जो एक्सरसाइज करने वाले हैं मोस्टली हमने नाइन्थ में भी की है लॉन्ग डिवीजन मेथड, वो यूज करने वाले हैं। और एक बात ध्यान में रखनी है कि g of x p of x का फैक्टर कब होगा। जब भी हम g ऑफ x से p of x को डिवाइड करेंगे, मींस p of x को g of x से डिवाइड करेंगे, तो रिमाइंडर अगर जीरो मिलता है, if r of x is zero then g, this g of x is a factor of p of x, g of x p of x का फैक्टर होगा। अगर रिमाइंडर जीरो नहीं मिलता है तो फैक्टर नहीं होगा, सिंपल है। सो नेक्स्ट हम लोग जाते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पे 2.3 के। हमारे बस बोला है divide the polynomial p of x by g of x and write down the quotient and remainder. जब भी हम डिवीजन सीखेंगे तो उसका स्टेप्स फॉलो करेंगे बहुत अच्छे से ताकि कुछ रॉन्ग ना कर सके। सो, पहले हम लोग लिख लेते हैं। So this is x cube minus three x square plus five x minus three. अब ये जितने भी हम लोग अंदर लिखते हैं, जो डिवाइस डिविडेंड लिखते हैं, वो सब स्टैंडर्ड फॉर्म में होना चाहिए। थ्री, थ्री के बाद टू, टू के बाद वन, वन के बाद एक्स का पावर जीरो। अब देखिए इधर हम लोग लिखेंगे जी ऑफ एक्स को, दैट इज किससे डिवाइड करना, that is x square minus two से। बहुत सिंपल होने वाला है दोस्तों, सिर्फ स्टेप्स आप फॉलो करें। पहला नंबर, पहला जो टर्म है वो है x cube, it is it is divided by x square, बचेगा x, तो ऊपर लिख देंगे हम लोग x। फर्स्ट टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करेंगे, फिर ये x को मल्टीप्लाई कर देंगे ये दोनों टर्म से, ये x को दोनों टर्म से मल्टीप्लाई करते हैं, that is x square minus two. So it will be x cube and x into minus two is minus two x. So इधर लिखेंगे x क्यूब, x क्यूब के नीचे x क्यूब और x के नीचे x, that is minus two x. Sign change करेंगे ये स्टेप में, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो प्लस। अब देखिए क्या बचता है, ये plus x cube minus x cube cancelled, this is minus three x square plus five plus two will be plus seven x and this is minus three. ये होने के बाद में हम लोग वापस से फर्स्ट टर्म जो हम लोग ने ये स्टेप्स फॉलो किया, अब आखिरी तक यही स्टेप फॉलो करेंगे। इसको फर्स्ट टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करेंगे, so that is minus three x square divide by x square, so it will be minus three, इधर लिख देंगे माइनस थ्री, अब क्या करेंगे, माइनस थ्री आया, माइनस थ्री से ये दोनों टर्म को मल्टीप्लाई कर देंगे, मतलब एक्स स्क्वायर माइनस टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। So it will be minus three x square minus two into minus three is plus six, so इधर लिखेंगे minus three x square and this is plus six, so plus six, constant के नीचे कांस्टेंट, साइन चेंज करेंगे, माइनस था तो प्लस और प्लस था तो माइनस। बस ये minus three x square plus three x square cancelled, this is seven x plus seven x minus three minus six is minus nine, इसका पावर वन हो गया, रिमाइंडर आर ऑफ एक्स देखिए इधर इसका पावर वन है, यहाँ पावर टू है जी ऑफ एक्स का, सो इसका पावर छोटा हो गया, मतलब डिग्री छोटी हो गई, मीन्स रिमाइंडर इज, अब लिख देंगे remainder r of x is seven x minus nine, लिखने के लिए बोला है find out the remainder and quotient, so remainder लिखा and quotient is q of x, quotient कितना मिला हमको एक्स माइनस थ्री, तो लिख देंगे एक्स माइनस थ्री, बस सिंपल था। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन भी है। अब देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारे पास, polynomial p of x दिया हुआ है, g of x से डिवाइड करना है p of x को, and you have to find out quotient and remainder, that is q of x and r of x. Simple है, सेम करेंगे। अब देखिए इसमें क्या करते हैं हम लोग, वापस से p of p of x को लिखते हैं that is x raise to four, फिर x cube नहीं है तो zero x cube, standard form में लिखना है, x raise to four, cube नहीं है तो zero x cube, then square है so minus three x square plus four x plus five. देखिए ऐसा नहीं लिखेंगे तो नहीं आएगा, ऐसा नहीं है, बट लिखने में इजी हो इसलिए हमने ये इधर स्टैंडर्ड फॉर्म लिखा हुआ है, और आप भी लिखे मेरे हिसाब से रॉन्ग होने के चांसेस कम हो जाते हैं। फिर हम लोग लिखेंगे ये वाला जी ऑफ एक्स का term that is x square, फिर एक्स वाला term that is minus x, then constant that is plus one. अब हम क्या करेंगे, वापस से सेम जो प्रोसेस था वही चालू करते हैं। X raise to four first term is divide by x square, बचेगा क्या आपके पास x square, so x square बचा, एक्स स्क्वायर से फिर हम लोग इधर एक्स स्क्वायर लिख देंगे एंड एक्स स्क्वायर को ये तीनों टर्म से मल्टीप्लाई करना है, that is x square minus x plus one. So it will be x raise to four, x square into x square minus x square into x will be x cube, then x square into one will be x square plus one x square. फिर हम लोग इधर लिख देते हैं that is x raise to four, cube के नीचे cube minus one x cube, then this is plus x square plus one x square. Sign change करेंगे, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो प्लस, प्लस था तो माइनस। अब देखिए ये फर्स्ट वाला cancel, zero plus one will be one x cube and this is minus three minus one means minus four x square, then plus four x plus five. Again procedure हम सेम रिपीट करेंगे बस। So first term is one x cube divided by x square, बचेगा x तो ऊपर लिखेंगे प्लस x। अब ये प्लस x को हमको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ये तीनों टर्म से, that is x square minus x plus one, so it will be x cube, x square into x will be x cube, x into x minus x is minus x square and x into 1 will be 1x. So लिखेंगे x cube 1x cube minus 1x square plus 1x। फिर साइन चेंज, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो प्लस, प्लस था तो माइनस। फिर ये फर्स्ट वाला cancel, plus one minus one, minus four plus one will be minus three x square and this is plus four minus one will be plus three x and this is five. Again same procedure, first term is minus three x square divide by x square, बचेगा माइनस थ्री, इधर लिख देंगे माइनस थ्री। अब ये माइनस थ्री से हम तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे x square minus x plus one से, so it will be minus three x square minus three x square minus minus plus three x minus three into minus plus, plus one will be minus three. So ये हम लोग नीचे लिख देंगे, so that is minus three x square plus three x and this is minus three. Sign change करेंगे, माइनस था तो प्लस, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो plus. This get cancelled, minus three plus three ये भी कैंसिल हो जाएगा, plus three minus three and five plus three will be eight. So remainder बच गया eight and the quotient is this लिख देते हैं quotient q of x is equals to x square plus x minus three and the remainder r of x is eight. Simple था। ऐसे ही थर्ड वाला क्वेश्चन करेंगे। Again g of x is given, p of x is given, you have to divide this p of x by g of x. So वापस से हम p of x लिखते हैं। So this is x raised to 4, cube नहीं है तो plus zero x cube standard form में लिख देते हैं, स्क्वायर भी नहीं है तो जीरो एक्स स्क्वायर, जो भी नहीं होगा उसके साथ जीरो डाल देंगे, minus five x plus six and it is divide by minus x square, पहले बड़ा ये डिग्री वाला, that is minus x square plus two. अब फिर सेम प्रोसीजर रिपीट कर देंगे, so that is x raise to four divide by minus x square, it will be minus x square, so ऊपर लिख देंगे माइनस एक्स स्क्वायर। अब ये माइनस एक्स स्क्वायर को हम मल्टीप्लाई कर देंगे x minus x square plus two से, so it will be x raise to four minus minus plus x square into two into minus will be minus two x square. So इधर लिख देंगे x raise to four and this will be minus two x square, so x square के नीचे x square minus two x square. Sign change करेंगे, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो प्लस। अब ये फर्स्ट वाला कैंसिल, ये जीरो है तो आगे लिखने की जरूरत नहीं है, zero zero plus two will be two, so two x square minus five x plus six. अब वापस से first term is two x square divide by x minus x square, it will be minus two, सो अब इधर लिख देंगे माइनस टू और फिर ये माइनस टू से हम minus x square plus two को मल्टीप्लाई कर देंगे, so it will become minus minus plus two x square and plus minus minus two two सा four. So it will be two x square and this is minus four. So constant के नीचे कांस्टेंट, फिर साइन चेंज करेंगे, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो plus. This is plus two x square minus two x square cancel, six plus four is ten, so remainder is ten. लिखेंगे क्वोशेंट मिला q of x and that is equals to minus x square minus two and the remainder r of x is ten. बहुत सिंपल सा था। नेक्स्ट है हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन में, अब ये क्वेश्चन नेक्स्ट वाला ऐसा है, you have to check whether this first polynomial is a factor of second polynomial और not. So factor है या नहीं है वो निकालने के लिए हम सेकेंड polynomial को फर्स्ट polynomial से डिवाइड करके देखते हैं। अगर वो रिमाइंडर जीरो देगा, so this first polynomial is a factor of second one और it will be not. So divide करके देखते हैं हम लोग। अब हम क्या करेंगे, सेकेंड polynomial पहले देख लिख लेते हैं जैसे पहले किया था हमने। So this is two t raise to four plus three t cube minus two t square minus nine t minus twelve. ये पहले से ही स्टैंडर्ड फॉर्म में है, कोई टेंशन नहीं है। फिर उसको टी स्क्वायर माइनस थ्री से डिवाइड करके देखते हैं ये जीरो देता है या नहीं देता है। So first term is two t raise to four divide by t square, बचेगा टू टी स्क्वायर, ऊपर लिखेंगे two t square. Now this two t square will be multiplied by t square minus three, तो मिलेगा क्या, two t raise to four, three two जा six into t square minus six t square. So लिखेंगे two t raise to four and this is minus six t square, minus six t square. Sign change करेंगे, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो प्लस, पहला वाला कैंसिल, वापस से three t cube and this is minus two plus six will be plus four t square minus nine t minus twelve. So three t cube divide by t square क्या बचेगा, थ्री टी बचेगा, तो ऊपर लिखेंगे प्लस थ्री टी। अगेन इसको मल्टीप्लाई करेंगे थ्री टी को टी स्क्वायर माइनस थ्री से, so it will be three t cube minus three three ज़ा nine t. So it will be three t cube minus nine t. Sign change करेंगे, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो प्लस। अब ये cancel, this is four t square minus nine plus nine t cancel, minus twelve. फिर हम लोग फोर टी स्क्वायर को डिवाइड करेंगे टी टी स्क्वायर से, सो it will be four. अब ये फोर को मल्टीप्लाई करेंगे दोनों टर्म से, that is t square minus three से, सेम प्रोसीजर फॉलो कर रहे हैं, so it will be four t square minus four three ज़ा ट्वेल्व। सो लिखेंगे इधर, इधर ऊपर लिखना है पहले प्लस फोर, फिर हम लोग ने जब इससे मल्टीप्लाई किया फोर से, so it will be four t square minus twelve. Sign change करेंगे, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो प्लस, कैंसिल, ये भी plus twelve minus twelve cancel, remainder is zero. So लिखेंगे as remainder r of x is equals to zero, this t cube, t square minus three, t square minus three is factor of, factor of two t raised to four plus three t cube minus nine t minus twelve. बहुत सिंपल था। ऐसे ही नेक्स्ट वाला क्वेश्चन भी हम लोग चेक कर सकते हैं। Again we will divide this second polynomial by the first one and remainder देखेंगे जीरो मिलेगा या नहीं मिलेगा। जीरो मिलेगा तो फैक्टर है, जीरो नहीं मिलेगा तो फैक्टर नहीं है। सो लेट्स स्टार्ट, लिख देते हैं this is three x raise to four plus five x cube minus seven x square plus two x plus two. ये पहले से ही स्टैंडर्ड फॉर्म में है, बस इसको डिवाइड करना है हमको x square plus three x plus one से। फिर हम लोग सेम प्रोसीजर स्टार्ट कर देते हैं, three x raise to four divide by x square, it will be three x square, ऊपर लिख देंगे थ्री एक्स स्क्वायर, फिर थ्री एक्स स्क्वायर को तीनों टर्म से मल्टीप्लाई कर देते हैं। So three x square multiplied by x square plus three x plus one, so बनेगा three x raise to four plus three three ज़ा नाइन, एक्स का cube, x square into x, and three x square into one will be three x square. So लिख देंगे three x raise to four plus nine x cube plus nine x cube plus three x square, so plus three x square. Sign change, plus था तो माइनस, प्लस था तो माइनस, प्लस था तो minus. Now this will be cancelled off. Five minus nine will be minus four x cube, minus seven minus three is minus ten x square plus two x plus two. Then वापस से सेम प्रोसीजर रिपीट करेंगे, फर्स्ट टर्म को माइनस फोर एक्स क्यूब को डिवाइड करेंगे एक्स स्क्वायर से, it will be minus four x, so ऊपर लिख देंगे माइनस फोर एक्स। अभी माइनस फोर एक्स को हर एक टर्म से मल्टीप्लाई कर देते हैं, so minus four x into x square plus three x plus one, so it will become minus four x cube minus four three ज़ा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स। फिर लिख देंगे ये हम टर्म इधर minus four x cube minus twelve x square minus four x, sign change करेंगे, माइनस था तो प्लस, माइनस था तो प्लस, माइनस था तो plus. Now this get cancelled. Now minus ten plus twelve will be two x square and this is six x plus six x and this is plus two. Again same procedure, last वाला टर्म टू एक्स स्क्वायर डिवाइड करेंगे एक्स स्क्वायर से, बचेगा क्या two. Now this two is multiplied by x square plus three x plus one, So it will be two x square plus six x plus two. So that is ऊपर लिखेंगे प्लस टू और ये मल्टी टू से मल्टीप्लाई किया जब तीनों टर्म से तो क्या क्या आया, that is two x square plus six x plus two, sign change करेंगे, प्लस था तो माइनस, प्लस था तो माइनस, प्लस था तो माइनस, ये भी cancel, plus six minus six cancel, plus two minus two cancel, remainder is again zero. So as remainder r of x equals to zero, this x, x square plus three x plus one is a factor of x square plus three x plus one is factor of factor of 3x raised to 4 plus 5x cube minus 7x square plus 2x plus 2। बहुत सिंपल था दोस्तों, जैसे ये किया नेक्स्ट वाला आप खुद से ट्राई करें और हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं हम लोग, obtain all the all other zeros of. So इसमें दो जीरोस पहले से ही दिया हुआ है, बाकी दो जीरोस निकालने हैं because इसका पावर फोर है, तो बाकी दो जीरोस निकालने हैं। कैसे निकालें देखते हैं। One of the most important question because अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है चार मार्क के लिए, तो बहुत अच्छे से देखना है और बहुत अच्छे से इसको सॉल्व करके प्रैक्टिस कर लेनी है। सो, x का वैल्यूज दिया हुआ है, जीरोस दिया हुआ है, that is equal to plus और minus root of five by three. X की value plus root five by three minus root five by three दी हुई है, so x equal to plus और minus root of five by three. अब रूट हटाने के लिए squaring on both the side, so x square will be equal to plus और माइनस का स्क्वायर पॉजिटिव हो जाएगा, रूट का रूट हट जाएगा, स्क्वायर करेंगे तो five by three. Cross multiplying this will be three x square equal to five, three x square equal to five. So three x square plus five equal to cross करेगा तो minus five equal to zero. It means therefore, अब हम p of x लिख लेते हैं पहले, p of x equal to three x raise to four plus six x cube minus two x square minus ten x minus five. Now this three x square minus five is factor of factor of p of x. ये इसका फैक्टर मिला। अब फैक्टर मिलने के बाद में हम क्या करेंगे कि p of x को ये जो फैक्टर है उससे डिवाइड कर देंगे। So this is three x raise to four plus six x cube minus two x square minus ten x minus five is divide by three x square minus five. अब हम फर्स्ट टर्म लेंगे वापस से, three x raise to four divide by three x square, बचेगा क्या एक्स स्क्वायर, तो लिख देंगे एक्स स्क्वायर, ऊपर लिखेंगे एक्स स्क्वायर। अब ये एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे three x square minus five को, सो बचेगा three x raise to four, five into x square is minus five x square minus five x square. So लिखेंगे three x raise to four minus five x square, so x square के नीचे एक्स स्क्वायर। साइन चेंज करेंगे, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो प्लस।
Now this get cancelled, this is six x cube minus five minus two plus five will be plus three x square minus ten x minus five. Normal जैसे डिवाइड कर रहे हैं वैसे ही डिवाइड कर रहे हैं। This is six x cube divide by three x square, so three two ज़ा six and x square x square cancel, so x बचेगा। सो इधर लिखेंगे प्लस टू एक्स, फिर इधर टू एक्स को हम मल्टीप्लाई करेंगे three x square minus five से, सो टू थ्री ज़ा six, x into x square six x cube, then minus of five two ज़ा ten, ten into x is ten x. So this is six x cube minus ten x. So sign change करेंगे, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो plus. Now this get cancelled, this is three x square and this is plus ten minus ten also get cancelled, this is minus five. फिर माइनस ये थ्री एक्स स्क्वायर को डिवाइड करेंगे थ्री एक्स स्क्वायर से, सो बचेगा वन, सो प्लस वन लिखेंगे। ये वन को मल्टीप्लाई करेंगे three x square minus five से, मिलेगा three x square minus five. So लिख देंगे इधर थ्री एक्स स्क्वायर और minus five. Sign change, plus था तो माइनस, माइनस था तो plus. This get cancel, this also get cancel, remainder is zero. Remainder zero मिल, मिला, इसका मतलब सही है कि हमने ये फैक्टर लिया था, सो वो सही फैक्टर था। अगर रिमाइंडर जीरो ना मिलता हो तो ये आप गलत कर रहे हो। रिमाइंडर जीरो मिलना ही चाहिए because वो जीरो था, जीरो से हमने फैक्टर निकाला, फैक्टर से डिवाइड कर रहे हैं तो रिमाइंडर जीरो आना ही चाहिए। अब for finding zeros, for finding other zeros, for finding other zeros, जो क्वोशंट था हम उसको इक्वेट करेंगे जीरो के साथ में। Q of x must be equals to zero, so q of x को जीरो के साथ में इक्वेट करेंगे। Q of x is what, x square plus two x plus one will be equals to zero. अब ये होने के बाद में हमको समझ में आ जाना चाहिए कि ये स्प्लिटिंग करना पड़ेगा, क्वाड्रेटिक है, x की वैल्यू अगर निकालनी है तो, तो स्प्लिटिंग करते हैं। एडिशन इंटू करने पे प्लस वन, एडिशन करने पे प्लस टू, एक ही फैक्टर है, वन वन जा one, one plus one will be two and into करने पे plus one. So this is x square plus one x plus one x plus one will be equal to zero. ये टू को दो फॉर्म में स्प्लिट कर दिया। इन दोनों में से कॉमन एक्स है, बचेगा एक्स प्लस वन, इन दोनों में से common again plus one, so x plus one will be equal to zero. एक बार लिखेंगे एक्स प्लस वन इंटू दूसरी बार भी क्या आएगा x plus one, so x plus one will be equal to zero. Therefore x plus one equal to zero और x plus one will be equals to zero. Therefore x will be equal to minus one, इधर भी x will be equal to plus one equal to cross कर रहा है तो minus one. So other two zeros are minus one and minus one. Simple था ये क्वेश्चन। ऐसे सेम क्वेश्चन हम ऑप्शनल एक्सरसाइज करने वाले हैं इसके बाद वाले वीडियो में, तो वो भी हम आपको बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं इसका। सो ये जो क्वेश्चन है वो हमारा ये सेशन का लास्ट क्वेश्चन है।
On dividing this x cube minus 3x square plus x plus 2 by the polynomial g of x, the quotient and remainder were x minus 2 and minus 2x plus 4 respectively. You have to find out g of x. Polynomial दिया हुआ है, that is p of x will be equals to x cube minus 3x square plus x plus 2, and फिर g of x हमको निकालनी है। उससे quotient is q of x, quotient is this is x minus 2 and the remainder r of x is minus 2x plus 4. अब हम लोग इसमें जो यूज करने वाले हैं वो है डिवीजन एल्गोरिथम, हमने पढ़ा था पहले भी। So division algorithm is given by p of x equals to g of x into q of x plus r of x. अब p of x हमको पता हुआ है, that is x cube minus 3x square plus x plus 2. G of x हमको निकालना है, तो write down as it is, quotient is x minus 2 and the remainder r of x is minus 2x minus 2x plus 4. अब हम क्या करते हैं, ये, ये plus minus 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 equal to cross करवाते हैं। So x cube minus three x square plus x plus two, ये माइनस टू एक्स आएगा तो प्लस टू एक्स हो जाएगा, plus four equal to cross करेगा तो माइनस फोर हो जाएगा, and that is equals to g of x into x minus two. अब हम लोग लाइक टर्म्स ऐड कर देते हैं। So this will be x cube minus three x square and this total is plus three x, like terms add कर दिया। This is two minus four is minus two which is equals to g of x upon ये x minus two को क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, so x upon x minus two हो जाएगा। इसका मतलब अगर हमने x cube minus three x square plus three x minus two को डिवाइड किया x minus two से तो g of x मिलेगा। So just we will divide, so this is x cube minus three x square plus three x minus two divide by x minus two. So x cube को डिवाइड करेंगे x से, remainder will be x square, ऊपर लिखेंगे x square. So x square से मल्टीप्लाई करेंगे दोनों टर्म्स को, that is x minus two को, so it will be x cube minus two x square. So this will be x cube minus two x square, sign change करेंगे, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो प्लस, फिर ये cancel, this is minus three plus two is minus one x square plus three x minus two, so minus one x square divide by x, so it will be minus one x, ऊपर लिखेंगे minus one x. Now x in minus one x into x minus two, so it will be minus one x square minus minus plus two x, so minus one x square plus two x लिख देंगे यहाँ पे, साइन चेंज करेंगे, माइनस था तो प्लस, प्लस था तो माइनस। अब ये मिलेगा हमारा, ये cancel, this is plus one x square plus one x minus two. अब अगेन ये x, x को प्लस वन एक्स को हम लोग डिवाइड करेंगे x से, सो रिमाइंडर बचेगा वन, सो ऊपर लिख देंगे प्लस वन। अब ये वन को मल्टीप्लाई कर देते हैं, one into One into x minus two से, so it will be x minus two, इधर लिख देंगे x minus two, sign change, plus था तो माइनस, माइनस था तो प्लस, ये plus x minus x cancel, plus two minus two cancel, remainder is zero. इसका मतलब ये जो मिला वो हमारा क्या होगा, जी ऑफ एक्स होगा। So therefore g of x will be equals to x square minus one x plus one. Value मिल गई। बहुत सिंपल है ये चैप्टर और बहुत इजी है समझने के लिए। आज जो हमारा सेशन है वो है बेस्ड ऑन, uh, polynomials एक्सरसाइज, जो ऑप्शनल एक्सरसाइज है उसके ऊपर। तो जितना भी हमने बेसिक पढ़ा था पहले वो सारे यूज करने वाले हैं। तो सारे सम के जानकारी के लिए लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहें। सो हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। सो पहला सेशन लेते हैं। सो पहला क्वेश्चन लेते हैं 2.4 एक्सरसाइज का। सो फर्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार है कि क्यूबिक polynomial दिया है और उसके बगल में ही आपको जीरोस दिए हुए हैं उसके। You have to verify that कि वो उसके जीरोस हैं या नहीं है। Then you have to find the relationship. तो एक मैं करूंगा और एक आप करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन करता हूं। पी ऑफ एक्स दिया हुआ है, p of x is two x cube plus x square minus five x plus two. First point में x equals to half, first point में x equals to half, so p of half is equal to 2 into half का क्यूब प्लस हाफ का square minus 5 into half plus 2. So this is equals to 2 into 1 by 8, 2 का क्यूब प्लस 1 by 1 का स्क्वायर 1, 2 का स्क्वायर 4 माइनस 5 1 ज़ा 5, 5 by 2 plus 2. अब देखिए डिनोमिनेटर सेम लाते हैं, सो 2 1 ज़ा 2 अपॉन 8 प्लस यहाँ 8 लाने के लिए 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, नहीं डिनोमिनेटर में, सो 8 ऊपर भी 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, 2 1 ज़ा 2। यहाँ 8 लाने के लिए 4 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 4 2 ज़ा 8 एंड ऊपर भी 4 से फिर मल्टीप्लाई करेंगे, 4 5 ज़ा 20। अब नीचे 1 है, 8 लाने के लिए 8 से मल्टीप्लाई डिवाइड, 8 2 ज़ा 16 अपॉन 8। डिनोमिनेटर सेम हो गया, एक बार लिखेंगे 8, ऊपर 2 plus 2 minus 20 plus 16, 16 plus 4 is 20, 20 minus 20 is 0, 0 upon 8 will be 0. Therefore x equals to half is 0 of 0 of p of x. जैसे हमने एक 0 निकाला वैसे दूसरा वाला भी हम 0 प्रूव करेंगे। सो लिखेंगे सेकेंड पॉइंट में when x equals to 1, p of 1 will be equals to 2 into 1 का क्यूब प्लस 1 का स्क्वायर माइनस 5 into 1 plus 2। जितने भी जगह x है सब जगह 1 डाल दिया। फिर उसके बाद में 2 into 1 का क्यूब is 1, 2 1 ज़ा 2 प्लस 1 का स्क्वायर is 1, 5 1 ज़ा 5 plus 2। Total this is 5, so 5 minus 5 will be equal to 0. As p of 1 is 0, therefore x equals to 1 is 0 of P of x. जैसे ये हमने प्रूव किया वैसे थर्ड पॉइंट में लेंगे third zero, x equals to minus two, so p of minus two is equals to two into x की जगह पे माइनस टू डाल देंगे तो माइनस टू का क्यूब प्लस माइनस टू का square minus five into minus two plus two, so this is equal to two into minus two का cube eight minus eight, then plus two का स्क्वायर फोर माइनस का square positive, so it will be plus four minus minus plus five two ज़ा ten plus two, so this is eight two ज़ा sixteen, so this is minus sixteen and this total is plus sixteen, so minus sixteen plus sixteen is zero, as p of minus two is zero, therefore x equals to minus two is zero of p of x. तो तीन जीरोस मिल गए हमारे। अब वेरीफाई करेंगे इसको, लिखेंगे वेरिफिकेशन। वेरिफिकेशन में पहला हम लोग जो है वो सम ऑफ जीरोस को वेरीफाई करेंगे। इसका मतलब alpha, this is alpha, this is beta and this is gamma. अब अल्फा बीटा गामा मिलने के बाद हम लोग वेरिफिकेशन के लिए ए बी सी भी निकाल लें। A is two, B is one, coefficient of x square, c is coefficient of x that is minus 5 and d is constant term that is 2. उसके बाद में alpha plus beta plus gamma sum of zeros verify कर रहे हैं। अल्फा कितना है, that is half, beta is beta is one and gamma is minus two. So this is half plus one minus two will be minus one, so it will be one, two one ज़ा two upon two, cross multiply किया, सो this is minus half. ये किससे इक्वल होना चाहिए, माइनस बी बाई ए से इक्वल होना चाहिए। Minus b, b is what, one upon a is two, so equal मिल गया। थर्ड पॉइंट में लिखेंगे from one and two alpha plus beta plus gamma is equals to b minus b by a, therefore sum of zeros are verified, sum of zeros are verified. जैसे ये हमने किया वैसे product of sum of product of zeros भी वेरीफाई करता है। सेकेंड पॉइंट ले लेते हैं, थर्ड पॉइंट, फोर्थ पॉइंट है ये। So that is alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha. Alpha is half, beta is one and plus beta is one into gamma is minus two plus उसके बाद में अल्फा और gamma, so gamma is minus two, alpha is half. Simple solve करेंगे, half into one is half, this is minus two and minus one, so it is one, this is one by two minus three, so it is equals to one minus three two ज़ा six upon two, so this is minus five by two. और वो किससे इक्वल होना चाहिए, this should be equal to c by a.
तो c is what? C is minus five upon a is what? A is two, equal मिल गया। सो सिक्स पॉइंट में लिखेंगे from fourth and fifth this alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha is equal to c by a. Therefore sum of product of zeros taken two at a time is verified. जैसे ये हमने किया वैसे अब एक और है alpha into beta into gamma. So हम लोग लिख देते हैं सेवेंथ पॉइंट में alpha into beta into gamma and that is equals to alpha is half, beta is 1 and gamma is minus 2. So ये 2 2 cancel, it is minus 1. So this should be equals to, वो किससे इक्वल होना चाहिए, माइनस डी बाई ए से। So minus d by a minus d, d is what, d is, uh, 2 upon a is 2, cancel, it's minus 1. So equal मिला। सो लिखेंगे हम लोग नाइन्थ पॉइंट में from eighth, uh, seventh and eighth alpha into beta into gamma is equals to minus d by a. Therefore product of zeros are also verified. Product of zeros are verified. अब देखिए सिंपल है, कुछ नहीं किया है, सब वैल्यू डाली है और सब वेरिफिकेशन किया है। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन किया हमने, आप सेकंड वाला भी कर सकते हो करके, और आप जरूर कमेंट सेक्शन में आंसर डालोगे। हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास ऐसा है, you have to find out the cubic polynomial whose sum of zeros, sum of product of zeros taken two at a time and product of zeros are given. Means अभी हम लोग लिख लेते हैं फर्स्ट पॉइंट में alpha plus beta plus gamma दिया हुआ है 2 है। सेकेंड पॉइंट में alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha दिया हुआ है and that is minus seven. Third point में alpha into beta into gamma दिया हुआ है, product of zero that is minus fourteen. अब दो मेथड्स हैं, दोनों मेथड में से कोई एक मेथड कर सकते हैं। हमको मालूम है this is equals to sum of zeros is equals to minus b by a, sum of product of zeros taken two at a time is c by a and this is minus d by a. अब इसका मतलब नीचे 1 है। अब देखिए मतलब a का वैल्यू सबको सेम मिल रहा है 1 1 1। सो फोर्थ पॉइंट में लिखेंगे from 1, 2 and 3. अब देखिए ये जो है ये सिंप्लीफाइड फॉर्म में होता है, इसका मतलब कुछ ना कुछ कॉमन मल्टीपल कैंसिल हुआ रहेगा। So let the common multiple be, let common multiple be k. Common multiple हमने क्या ले लिया, k ले लिया। Therefore a will be equals to, a will be equal to 1k, b will be equals to, अब देखिए minus b equals to 2k है, so b will be equal to minus 2k, c is equal to minus 7, so minus 7k, and d is equals to minus d is equals to minus 14k, so minus minus cancel, d equals to 14k. अब ये मिलने के बाद में A B C D मिल गया। So required cubic polynomial is given by p of x is equals to, x के फॉर्म में लिख रहे हैं तो p of x and that is equals to ax cube plus bx square plus cx plus d. Now we know the value of a, a कितना है 1k, तो डाल देंगे 1k into x cube, b कितना है minus 2k into x square plus c कितना है minus 7k into x plus d कितना है 14k। अब सब में से k common लेते हैं, सो बचेगा 1x cube minus 2x square minus 7x plus 14. So cubic polynomial is, therefore cubic polynomial is, uh, this x cube minus 2x square minus 7x plus 14. बहुत सिंपल था, एक ये मेथड कर सकते हैं या फिर और एक मेथड है। अब देखिए दूसरा मेथड भी देख लेते हैं, method number 2। So method number 2 ऐसा है कि फॉर्मूला मेथड है, that is p of x is given by k into x cube minus alpha plus beta plus gamma into x square, अब उसके बाद में plus alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha into x plus minus of product of zeros means alpha into beta into gamma. So formula था k into x cube minus sum of zeros into x square plus sum of product of zeros taken two at a time into x minus product of zeros. Now we will substitute the values k into x cube minus, now this is 2, so 2 into x square plus this is minus 7, so minus 7 into x minus of product of zeros is what, minus 14. So लिख दिया, वैल्यूज डाल दिए। अब इसके बाद में k into x cube minus 2x square minus 7x plus 14. So required cubic polynomial is x cube minus 2x square minus 7x plus 14. So बहुत सिंपल था, मेथड, फॉर्मूला मेथड भी कर सकते हैं और ए बी सी डी निकाल के भी कर सकते हैं।
Next question पे हम लोग आते हैं कि if the zeros of the polynomial are, so polynomial दिया हुआ है p of x, p of x is what, x cube minus three x square plus x plus one, alpha दिया हुआ है, alpha is a minus b, beta is a and gamma is a plus b. Then you have to find out the value of a and b. अगर a और b का वैल्यू निकालनी है, इधर a और b is not a coefficient, so coefficient को हम डिनोट करने के लिए कुछ अलग वेरिएबल ले लेंगे। सो हम लोग ए बी सी डी लिखते हैं बट कैपिटल में लिखते हैं। So capital A is a coefficient of x cube, that is 1, capital B is coefficient of x square, that is minus 3, capital C is coefficient of x, that is 1, and capital D is coefficient, uh, constant term, that is 1. अब ये होने के बाद में we have a formula alpha plus beta plus gamma is equals to minus b by a minus capital B upon capital A. Now this is alpha is a minus b, beta is a and gamma is a plus b, and this is equals to minus b is what, minus 3 upon a is 1. अब देखिए plus b minus b cancel हो जाएगा, minus b plus b, a plus a plus a is 3a equals to minus minus plus 3, so a will be equal to 3 by 3, so it is a equals to 1. अब जैसे हमने a का वैल्यू निकाला वैसे ही b का वैल्यू निकालने के लिए a की वैल्यू मिलने के बाद में अगर b की वैल्यू निकालनी है तो हम लोग ले सकते थे sum of product of zeros taken two at a time, लेकिन वो थोड़ा लेंदी हो जाएगा। तो हम लोग क्या करते हैं, ओनली प्रोडक्ट ऑफ जीरोस लेते हैं, means alpha into beta into gamma and that is equals to minus d by a. So alpha is a minus b, beta is a and gamma is a plus b, and that is equals to minus d is 1 upon a is 1. So a is 1, 1 minus b into 1 into 1 plus b equals to minus 1. So this is 1 minus b, 1 plus b, 1 square minus b square equals to minus 1. So 1 square is 1 minus b square equal to minus 1. So 1 minus 1 इधर आएगा तो plus 1 equals to minus b square इधर गया तो plus b square. So b square equals to 2. So b will be equal to square सामने गया तो प्लस और माइनस रूट ऑफ 2. सिंपल था, जैसे a और b में निकला हमारा। अब हम लोग इसमें a b निकालना बहुत ही सिंपल था, मतलब ऑप्शनल क्वेश्चन जितना हम हार्ड सोचते हैं उतना होता नहीं है, बहुत सिंपल होता है, थोड़ा सा आपको टेक्निक लगानी पड़ेगी। सब बेसिक्स आते रहेगा आपको तो इतना ज़्यादा कंफ्यूजन इसमें नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं हम लोग। If two zeros of the polynomial is, दो जीरोस दिया हुआ है, ये हमने सेम इसके पहले वाला एक्सरसाइज में भी किया था।
So x equals to दिया हुआ है two zeros are x equals to two plus और minus root three. So x plus two इधर इक्वल टू क्रॉस करेगा तो minus two equal to plus और माइनस रूट थ्री। अब रूट का वैल्यू रूट हटाने के लिए squaring on both the sides. So x minus two the whole square equals to plus और minus root three the whole square. So a minus b the whole square, x का square minus two into x into two plus two का square is equal to plus minus का स्क्वायर पॉजिटिव, रूट थ्री का square will be three. So this is x square minus two two ज़ा four x plus four, two का square four plus three equal to cross कर रहा है तो minus three equal to zero. So therefore x square minus four x, this is plus one equal to zero. इसका मतलब ये है अगर x का वैल्यू मतलब ये जीरोस था उसका, सो ये जो आया होगा वो उसका फैक्टर होगा। सो लिखेंगे x square minus four x plus one is factor of p of x लिख लेते हैं। P of x is equals to x raise to four minus six x cube minus twenty six x square plus one thirty eight x minus thirty five. So this is this is a factor of this p of x, uh, p of x, this is factor of p of x. जैसे फैक्टर मिला, अब फैक्टर मिलने के बाद में we will use long division method. So long division method के लिए सेम जैसे पहले किया था, x raise to four minus six x cube minus twenty six x square plus one thirty eight x minus thirty five, इसको डिवाइड करेंगे इसके फैक्टर से, that is x cube x square minus four x plus one. अब देखिए एक्स रेस टू फोर को डिवाइड किया हमने एक्स स्क्वायर से, सो बचेगा क्या एक्स स्क्वायर। सो इधर लिखेंगे एक्स स्क्वायर। अब इन तीनों से मल्टीप्लाई करेंगे एक्स स्क्वायर से, so x square into x square is x raise to four minus four x into x square is minus four x cube, so minus four x cube, one into x square is one x square, so plus one x square. Sign change करेंगे, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो प्लस, प्लस था तो माइनस। अब देखिए ये cancel, plus minus, minus six plus four will be minus two x cube, <clears throat> minus twenty six minus one will be minus twenty seven x square plus one thirty eight x minus thirty five. Same procedure use करेंगे वापस से, first first term that is minus two x cube divide by x square, so it will be minus two x, ऊपर लिख देंगे माइनस टू एक्स, फिर मल्टीप्लाई करेंगे x square into minus two x is minus two x cube, then four x into minus two x is minus minus four minus minus plus four two ज़ा eight x into x x square, so plus eight x square. फिर उसके बाद में one into two x will be two x, so minus two x, sign change, minus था तो प्लस, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो प्लस। अब ये cancel, this total is minus thirty five x square, this is plus one forty x and minus thirty five. Again वापस से वही वही रिपीटेशन, देखिए स्टेप सेम रहता है। So thirty five minus thirty five x square divide by x square, बचेगा क्या माइनस थर्टी फाइव, सो ऊपर लिख देंगे minus thirty five. Now minus thirty five को तीनों टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे, x square into minus thirty five is minus thirty five x square, Then minus four x into minus thirty five is minus minus plus one forty x, then one into thirty five minus thirty five is minus thirty five, sign change, minus था तो प्लस, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो प्लस, ये कैंसिल, ये भी प्लस माइनस कैंसिल, ये भी plus minus cancel, so remainder is zero. इसका मतलब सही है, सही कर रहे हैं। रिमाइंडर जीरो नहीं आता तो फैक्टर नहीं होता, फैक्टर था तो रिमाइंडर जीरो होना ही है, रिमाइंडर जीरो हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे for finding other factors, for finding, finding other factors, other factor निकालने के लिए अब क्या कर देंगे हम लोग, ये जो कोई जो क्वोशेंट मिला q of x उसको हम लोग इक्वेट करेंगे जीरो के साथ में। So that is x square minus two x minus thirty five equal to zero. अब हमको पता चल गया क्वाड्रेटिक है, स्प्लिटिंग करेंगे। अभी फर्स्ट एक्सरसाइज में यही किया था। सो स्प्लिटिंग करने के लिए इंटू करने पे माइनस थर्टी फाइव, एडिशन करने पे minus two, that is seven five ज़ा minus seven plus five will give you minus two, into करने पे minus thirty five, splitting, splitting हो गया। अब हम लोग डाल देते हैं इसमें x square minus seven x plus five x, split हो गया दो फॉर्म में, minus thirty five equals to zero. इन दोनों में से कॉमन एक्स है, एक्स स्क्वायर में से एक एक्स बाहर तो एक एक्स अंदर, माइनस सेवन, इन दोनों में से प्लस फाइव कॉमन, अब फाइव कॉमन ले तो इधर से बचेगा एक्स, फाइव सेवन ज़ा thirty five equal to zero. एक बार लिखेंगे एक्स माइनस सेवन, एक बार लिखेंगे x plus five equals to zero. इसका मतलब x minus seven equal to zero और x plus five equal to zero. So therefore x equal to minus seven equal to cross कर रहा है तो प्लस सेवन, और x equal to plus five cross कर रहा है तो minus five. So other two zeros are seven and minus five. अब देखिए पावर फोर था इसका polynomial का, ऑब्वियसली चार जीरोस होना चाहिए थे, दो जीरोस दिए थे, दो जीरोस हमने निकाले हैं तो चारों जीरोस मिल गए, अदर जीरोस जो निकालने के लिए बोले उन्होंने। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। <clears throat> लास्ट क्वेश्चन है ये सेशन का, ये वीडियो का, पूरा चैप्टर का भी लास्ट क्वेश्चन है and one of the most important question, you have to find out the value of k and a. अब दिया हुआ है polynomial p of x is equals to x raise to four minus six x cube plus sixteen x square minus twenty five x plus ten, ये polynomial दिया हुआ है। इसको हमको बोला गया है कि जी ऑफ एक्स से डिवाइड करना है। G of x is x square minus two x plus k, remainder comes out to be r of x दिया हुआ है, that is a plus b, then k और ए की वैल्यू निकालनी है। तो हम लोग लॉन्ग डिवीजन मेथड यूज करेंगे। तो पहले हम लोग डिवाइड कर लेते हैं। डिवाइड करने के लिए p of x लिखते हैं, that is x raise to four minus six x cube plus sixteen x square minus twenty five x plus ten, this is divide by x square minus two x plus k. Same जैसे अब तक डिवीजन किया इसको भी वही करने वाले division. So this is x raise to four divide by x square, बचेगा एक्स स्क्वायर तो लिख देंगे एक्स स्क्वायर। सो इधर अब एक्स स्क्वायर को तीनों टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे, x square minus two x plus k. So मिलेगा क्या, this is x raise to four minus two x cube plus k x square. So this is x raise to four minus two x cube plus k x square. Sign change करेंगे, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो प्लस, प्लस था तो माइनस। अब ये cancel, minus six plus two is minus four x cube, this is sixteen minus k plus sixteen minus k into x square is common, minus twenty five x plus ten. जैसे ये किया अब आगे भी वही करने वाले हैं। पर first term is minus four x cube divide by x square, so बचेगा क्या, माइनस फोर एक्स। अब ये माइनस फोर एक्स है, सबको मल्टीप्लाई कर देंगे, minus four x into x square minus two x plus k. So multiply करने के बाद क्या मिलेगा, it is equals to minus four x cube plus four two ज़ा eight x square minus four k x. बस वैल्यू लिख देते हैं, minus four x cube plus eight x square minus four k x. Sign change करेंगे, माइनस था तो प्लस, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो प्लस। ऊपर हम लोग लिख देंगे इसका कितना आया था, माइनस फोर एक्स। बस अब वैल्यू ये कैंसिल हो जाएगा प्लस माइनस के साथ में, x square is common, sixteen minus eight is eight minus k plus of minus twenty five plus four k common ले लिया इंटू एक्स प्लस टेन। ये मिलने के बाद में फिर से सेम प्रोसीजर, हम लोग ये eight x eight minus k, eight minus k into x square को एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा एट माइनस के। सो इधर लिख देंगे हम लोग एट माइनस के ऊपर प्लस एट माइनस के। फिर एट माइनस के को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे x square minus two x plus k से, this x square minus two x plus k से, so it will be equals to eight minus k into x square, फिर eight minus k into two, so eight two ज़ा sixteen minus of sixteen a minus two k into x and plus plus k into eight minus k, so eight k minus k square. So values डाल देते हैं इधर, eight minus k into x square and plus minus of sixteen minus two k into x plus eight k minus k square. बस साइन चेंज करेंगे, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो प्लस, प्लस था तो माइनस, माइनस था तो प्लस। अब देखते हैं ये cancel, this is x is common, minus twenty five plus sixteen is minus nine, Four k minus two k is plus two k, उसके बाद में ten plus ten minus eight k plus k square. Now this is remainder, इसका पावर x का वन है, सो ये रिमाइंडर हो गया। सो रिमाइंडर दिया हुआ है, रिमाइंडर दिया हुआ है x प्लस ए, तो इधर हम लोग x प्लस ए लिखते हैं, that is x plus a which is equals to हमको मिला हुआ है that is minus nine plus two k into x plus ten minus eight k plus k square. इसका मतलब x के साथ कोएफिशिएंट वन है, so this equals to one, so minus nine plus two k equal to one, so two k equals to one minus nine equal to cross करेगा तो plus nine, so k equal to ten upon two, so k equal to five. K का वैल्यू जैसे हमने निकाला वैसे ही दिस uh, ए का वैल्यू निकालते हैं। A is equals to this total constant, so that is ten minus eight k plus k square. So k के जगह पे वैल्यू डाल देते हैं, ten minus eight into five plus five square, so this is ten minus seven eight eight five ज़ा फोर्टी प्लस फाइव का square twenty five, twenty five plus ten is thirty five, thirty five minus forty is equals to minus five. This is value of a. So k और ए की वैल्यू मिल गई। बहुत सिंपल था। यहाँ पे हमारा polynomial चैप्टर खत्म हो गया और ऑप्शनल क्वेश्चंस करने के बाद में ये समझ में आया कि ऑप्शनल क्वेश्चन ज़्यादा हार्ड होते नहीं है। आप थोड़ा सा भी दिमाग लगाओगे तो कर पाओगे। पूरा बेसिक क्लियर होना चाहिए। होप करता हूँ कि आपका आज का सेशन बहुत पसंद आया हो, तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बहुत सारा शेयर करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि वो भी सीख पाए। और हाँ, लाइक बटन दब, और हाँ, बेल बटन दबाना ना भूलें ताकि फर्दर अपडेट्स आपको मिलती रहे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए हंसते खेलते पढ़ते रहिए EduMantra के साथ में। गुड बाय, अलविदा and do whatever you want to do, but घर से बाहर ना निकले।